मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 15 सितंबर के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2078 मास चल रहा है भाद्रपद का, तिथि शुक्ल पक्ष की नवमी की तिथि है, बुधवार का दिन है, नक्षत्र है पूर्वाषाढ़ा, योग है सौभाग्य और करण है कौलव। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में प्रतिकूलताओं में वृद्धि होगी, जिससे शारीरिक और मानसिक रूप से कुछ थकान और उत्तेजना का अनुभव आज आप करेंगे। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान विष्णु की पूजा आराधना आपको करनी चाहिए। ओम विष्णवे नमः मंत्र का 108 बार पाठ करें और मध्य रात्रि में स्नान करने से आपको बचना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार और सामाजिक कार्यों में आज आप बढ़ चढ़ करके भाग लेंगे। परिवार का माहौल भी अच्छा रहेगा। स्नान करते समय जल में थोड़ी सी फिटकरी डाल करके आपको स्नान करना चाहिए और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए और पश्चिम दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से आपको बचना होगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए गृहस्थ जीवन में उग्र वातावरण बना रहेगा। आध्यात्मिकता के प्रति रुझान बढ़ेगा और ईश्वर भक्ति से मन को शांति मिलेगी। भगवान गणेश की पूजा आराधना आपको करना चाहिए और नीले रंग के वस्त्रों के प्रयोग से आपको बचना चाहिए। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए धार्मिक और सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़ करके आप भाग लेंगे। धार्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं। पशु पक्षियों को चारा दें, हनुमान जी की पूजा आराधना करें और दक्षिण दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से आपको बचना चाहिए। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए किसी मनोहर स्थल पर प्रवास हो सकता है। पुराने मित्रों से भी मुलाकात होगी जो आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगी। एक साबुत हल्दी की गांठ आपको जल में प्रवाहित करनी चाहिए और मध्य रात्रि में स्नान करने से आपको बचना होगा। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए वाहन सुख मिलेगा। सामाजिक प्रसंग में कहीं बाहर जाने की स्थिति आ सकती है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए देवी दुर्गा की पूजा आराधना करें। बिना स्नान किए तिलक धारण करने से आपको बचना चाहिए। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यों में सफलता मिलने में विलंब हो सकता है। मध्याह्न के बाद व्यापार के अनुकूल वातावरण बनेंगे। <clears throat> क्रोध करने से आपको बचना चाहिए। कार्यक्षेत्र में लापरवाही भी मत दिखाइए। साथ ही साथ राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करेंगे तो अच्छा फायदा आज आपको मिल सकता है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए अनैतिक कार्यों से बचना होगा। मध्याह्न के बाद अच्छी प्रवृत्तियों के योग आपके लिए दिखते हैं। लेखन या साहित्य प्रवृत्ति में विशेष रुचि रहेगी। अधिकारियों के साथ वाद विवाद में न पड़ें, ये ज़्यादा उत्तम होगा। जरूरतमंद व्यक्ति को मीठा और नमकीन भोजन कराएं। भगवान गणेश की पूजा आराधना करें और भोजन के बाद आप स्वयं स्नान न करें तो आपके लिए उत्तम होगा।
धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आज मध्याह्न के बाद स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। वाहन चलाते समय आपको सावधानी बरतनी होगी। क्रोध पर आप नियंत्रण रखें। हनुमान जी को लाल पुष्प की माला समर्पित करके हनुमान चालीसा का तीन पाठ करें और सोते हुए व्यक्ति की नींद में विघ्न मत डालिए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार का माहौल अच्छा रहेगा और मनोरंजक प्रवृत्तियों से मन प्रसन्न रहेगा। माता पिता का आशीर्वाद करें, आशीर्वाद प्राप्त करें और वाहन चलाते समय जो है आपको बहुत सावधानी रखनी चाहिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए वाहन और वस्त्र आभूषणों की खरीदारी में आज दिन बीतेगा। घर की सजावट में विशेष ध्यान देना चाहिए। वाणी पर संयम रखें। माता सरस्वती की पूजा आराधना करें और कोई नया अनुबंध, नया कॉन्ट्रैक्ट करने से आपको बचना होगा। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार का माहौल अच्छा रहेगा, लेकिन किसी बात को लेकर के परिजनों से तकरार की संभावना बनती है। अपने स्वास्थ्य का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। रोगी व्यक्ति को आ, कुछ वस्त्र और फलों का दान करना चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए और बड़े बुजुर्गों की बातों को दिल पर नहीं लगाना चाहिए। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी चतुर्थी या बुधवार के दिन भगवान गणेश जी को इन उपायों से आप अगर प्रसन्न कर लें तो धन, सुख, ऐश्वर्य की प्राप्ति बहुत आसानी से हो सकती है। क्या है वो उपाय, क्या है वो विधि, बहुत ध्यान से सुनिए। हिंदू धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बुधवार का दिन भगवान गणेश का दिन होता है। बुधवार के दिन गणेश जी की खास पूजा की जाती है। इस दिन में कुछ विशेष उपाय करने से विद्या, बुद्धि, विवेक की और ऐश्वर्य की, सुख की प्राप्ति होती है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि बुधवार के दिन किस तरह से आप भगवान गणेश की पूजा आराधना कर सकते हैं कि जिससे आपको भगवान गणेश की कृपा बहुत सहजता से, बहुत आसानी से प्राप्त हो सके। बुधवार के दिन भगवान गणेश को साबुत मूंग के साथ धनिए का चूरमा प्रसाद बना करके प्रसाद के तौर पर आपको समर्पित करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गणेश जी को इसका भोग अत्यंत प्रिय होता है। उन्हें चूरमा का भोग लगाने से खास कृपा, विशेष कृपा आपको गणेश जी की प्राप्त हो सकती है। दूसरा उपाय यह कि भगवान गणेश को बुधवार के दिन दूर्वा समर्पित करना चाहिए। हरी घास जो अंकुरित दूर्वा होती है, दूर्वा के जो नव अंकुर होते हैं, वो अगर आप चढ़ाएंगे तो वो भगवान गणेश को बहुत प्रिय हैं। इससे आपको धन की प्राप्ति का योग बनने लगेगा। हर बुधवार को भगवान गणेश को पांच दूर्वा अर्पित करने से धन के साथ, ऐश्वर्य के साथ ज्ञान की, बुद्धि की भी प्राप्ति होती है। ज्ञान भी बढ़ता है और आर्थिक पक्ष इससे मजबूत होता है। तीसरा उपाय यह है कि बुधवार को गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ जरूर करना चाहिए। यह पाठ मूलतः भगवान गणेश की वैदिक स्तुति है। धार्मिक दृष्टि से गणेश गणपति स्तोत्र का, गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करने से हर प्रकार के दोषों से मुक्ति पाई जा सकती है। अगर ग्रहों का योग हो, कोई भी और बाधा हो, तो उससे भी इस जो है पाठ से, इस स्त्रोत से मुक्ति मिल जाती है। साथ ही आपके व्यवहारिक जीवन के कष्टों में आने वाली बाधाओं से भी यह पाठ या स्त्रोत जो है वो आपकी रक्षा करता है। तो गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ अपने आप में अत्यंत चमत्कारी है। मैंने खुद उसका अपने बाल्यकाल में हमारे गुरु ने बता दिया था और हर दिन मैं उसका सोलह पाठ करता था और बहुत समय तक मैंने वो साधना की है। तो मैं तो मानता हूं कि आज मैं जहां कहीं भी पहुंचा हूं वो अपनी इसी तरीके की छोटी छोटी तमाम साधनाओं की वजह से है। तो गणेश अथर्वशीर्ष का चमत्कार मैंने अपने जीवन में स्वयं अनुभव किया है। चौथा उपाय ये कि भगवान गणेश के माथे पर गाय के घी में सिंदूर मिला करके उससे आपको तिलक करना चाहिए और फिर जो आपकी उंगली में लगा रह जाए उसको आपको अपने माथे पर भी तिलक लगाना चाहिए। इस उपाय से गणेश जी प्रसन्न होकर के एक साथ कई सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं और ये उपाय धन वैभव ऐश्वर्य की प्राप्ति का उपाय भी है। तो इन छोटे-छोटे उपायों से आप बहुत अच्छा लाभ ले सकते हैं। बुधवार को किया जाने वाला एक और सबसे अच्छा उपाय है कि किसी जरूरतमंद व्यक्ति को अपने सामर्थ्य के अनुसार, अपनी आर्थिक क्षमता के अनुसार कुछ दान आपको जरूर करना चाहिए। खास तौर पर किन्नर अगर कोई मिल जाए, रास्ते में आप कहीं जा रहे हो और अक्सर रेड लाइट वगैरह पर किन्नर आजकल दिख जाते हैं, तो उनको आपको हरी चूड़ियां आप दे सकते हैं, हरा वस्त्र, क्योंकि बुधवार का रंग हरा है तो हरा वस्त्र दे सकते हैं, कुछ दक्षिणा दे सकते हैं। आजकल जो नए वाले पचास के नोट आए हैं वो हरे हरे से हैं, तो उनको आप अपने पास से कुछ पैसा दीजिए और उनसे कुछ पैसा उनके पास से मांग लीजिए। और ये सारे किन्नरों को मालूम होता है कि हम अपने तरफ से आशीर्वाद देंगे पैसे के रूप में, तो वो बहुत फलीभूत होता है। मेरे यहाँ तो मंदिर में रखा है, कैश बॉक्स में रखा है, मैंने जिसको जिसको भी बताया आज तक कोई व्यक्ति निराश नहीं हुआ। अपने पर्स में उसको मैंने हरे कपड़े में लपेट करके अलग पहचान के लिए रखा हुआ है। तो ये बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा देते हैं। इसी के साथ साथ भगवान गणेश के गायत्री मंत्र का, जो गणेश गायत्री मंत्र है, उसका जाप भी आप 108 बार बुधवार के बुधवार भी कर सकते हैं या रोज भी नियम बना सकते हैं। रोज भी करने में कोई बुराई नहीं है। वो कोई भी भगवान गणेश का पाठ हो, जैसे मैंने गणेश चतुर्शीष बताया कि बुधवार के बुधवार करिए। बुधवार के बुधवार इसलिए कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति रोज ना कर सके तो कम से कम भगवान गणेश की जो एक विशेष तिथि है, जो उनका दिन है बुधवार या चतुर्थी, तो उसमें आप अपना एक नियम बना लीजिए। अगर आप रोज करते हैं तो उससे तो उत्तम कुछ होता ही नहीं है। तो प्रचलित रूप में भगवान गणेश के जो गायत्री मंत्र हैं उसके तीन अलग-अलग स्वरूप प्रचलित हैं, तीन अलग-अलग रूप से वो पाठ किए जाते हैं। तो तीनों में से जो भी आपको सरल लगे, आसान लगे, उसका आप चयन कर सकते हैं। इसमें भी पहला वाला जो मंत्र मैं बताने जा रहा हूँ, ये पहला मंत्र जो है तीनों में से सबसे ज़्यादा प्रयोग में लिया जाता है। यह मंत्र है एक दंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। इन तीनों मंत्रों में बस पहला जो नाम है भगवान गणेश का वही बदला है, बाकी पीछे का सारा मंत्र सेम है। पहले वाले में एक दंताय विद्महे, दूसरे वाले में महाकर्णाय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्, और तीसरे वाले में ओम गजाननाय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। तो बस तीनों में सिर्फ आगे का नाम बदला है, बाकी पूरा मंत्र सेम है, एक ही जैसा है।
तो इन उपायों को आप बुधवार के बुधवार भी कर सकते हैं और चतुर्थी की तिथि में भी कर सकते हैं। और अगर कोई सामर्थ्यवान व्यक्ति है, किसी का पूजा पाठ में मन लगता है, कोई धार्मिक प्रवृत्ति व्यक्ति है, धर्म प्राण जनता जो है वो चाहे तो इन उपायों को रोज करके लाभ ले सकती है। इसमें किसी भी तरीके की आपकी कोई क्षति हानि नहीं होती। गणेश जी आपको हर विघ्न हर बाधा से बचा करके सुरक्षित रखते हैं। जीवन के हर प्रकार के सुख ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है, कोई भी मनोकामना हो उसकी भी पूर्ति होती है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वो निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर करें, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। जय गजानन।
हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है।
तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।